नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर महाराष्ट्र से आ रही है, जहां एक राजनीतिक भूकंप आ गया है। ऐसा वैसा भूकंप नहीं, इसमें तो महाराष्ट्र की राजनीति के भीष्म पितामह कहे जाने वाले शरद पवार का घर ही नेस्तो नाबूद हो गया है। एनसीपी टूट गई है और जो टूटा हुआ हिस्सा है वो चीख चीख के कह रहा है कि हम ही हैं असली एनसीपी। ये शरद पवार की पार्टी नहीं रही, ये पार्टी अब अजीत पवार की हो गई है। ऐसा लग रहा है कि जो राजनीति में कार्यकर्ता नारा लगाते हैं कि जो हमसे टकराएगा चूर चूर हो जाएगा, महाराष्ट्र में जिसने जिसने टकराने की कोशिश की, अमित शाह और मोदी ने उन्हें चूर चूर कर दिया। शरद पवार की स्थिति उद्धव ठाकरे से बेहतर नहीं है। फर्क बस इतना है कि उद्धव ठाकरे को पता ही नहीं था कि कब उसकी पार्टी टूटने वाली है, कब बिजली कड़की, कब करंट लगा और हाथ से सब कुछ चला गया। शरद पवार मंझे हुए खिलाड़ी हैं, उनको पहले से इस बात का इल्म था, लेकिन फिर भी इतने मजबूर थे कि उनके पास उस पे एक्ट करने का वक्त तो था, लेकिन चाहत और हिम्मत नहीं थी। गलती क्या थी? ये वो गलती जो गलती उद्धव ठाकरे ने नहीं की। उद्धव ठाकरे ने आदित्य ठाकरे के हाथ में पार्टी की कमान नहीं दी, उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया। वो सत्ता की लालच में फंस के अपना सब कुछ गंवा दिए। और शरद पवार जो भीष्म पितामह बनना चाह रहे थे, वो धृतराष्ट्र बनकर अपनी बेटी को जैसे ही पार्टी की कमान सौंपी और सब कुछ बिखर गया। अभी अभी खबर आ रही है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अजीत पवार ने यह साफ कर दिया है कि ओरिजिनल एनसीपी मैं हूं। नौ बड़े बड़े लीडर जो एनसीपी के प्रमुख पिलर हैं, स्तंभ हैं, वो अजीत पवार के साथ आकर मंत्री पद की शपथ ले चुके हैं। राजनीति का खेल बड़ा निराला है। सत्ता जिसके पास है उसी के सामने सब कुछ झुक जाता है। ये एकनाथ शिंदे कौन थे कोई नहीं जानता, लेकिन बगावत की तो बगावत तो हो गई, लेकिन जैसे ही चीफ मिनिस्टर वो बनते हैं सब कुछ उनके फेवर में चलाता है। राजनीति का चरित्र ही ऐसा होता है, सत्ता जिसके पास है वही मेन एक्शन हीरो है, बाकी सब साइड हीरो। और जिस हिसाब से नौ नौ बड़े एनसीपी के लीडर वो बन के आए हैं मंत्री, आप देखिए उनकी जुबान बदल गई। वो ये कह रहे हैं कि देखिए मैं तो महाराष्ट्र और देश की खातिर इस भारतीय जनता पार्टी समर्थित सरकार में हम शामिल हुए हैं। यह सबको मालूम है कि प्रधानमंत्री मोदी को 2024 में हटाया नहीं जा सकता। ये जो विपक्षी एकता की जो बात की जा रही है ये महज बकवास है। ये लोग इस देश को वही नाइन्टीज के दौर में लेके जाना चाहते हैं जहां कभी देवगौड़ा तो कहां गुजराल तो कभी चंद्रशेखर तो कभी वीपी सिंह जैसे लोग प्रधानमंत्री तो बन जाते थे और देश का बेड़ा गर्क कर जाते थे। तो उन्होंने कहा कि शरद पवार को भी मालूम है कि मोदी को हराना नामुमकिन है, लेकिन वो फैसला लेने में पिछड़ गए, हमने फैसला ले लिया। अब दिक्कत क्या है, क्या होगी कार्रवाई, अगला कदम क्या है? क्या शरद पवार उद्धव ठाकरे की तरह एक दंतहीन विषहीन लीडर बनकर के बैठे रहेंगे कि हाथ से पार्टी का नाम भी जाएगा, कुर्सी भी जाएगी, सिंबल भी जाएगा? क्योंकि यही ऐलान अजीत पवार ने किया है। उन्होंने कहा है कि अगला चुनाव हम लड़ेंगे, हम एनसीपी हैं और हम उसी सिंबल, उनकी, उनका सिंबल है घड़ी, वक्त बताता है, तो वो कह रहे हैं उसी घड़ी के साथ हम चुनाव लड़ने वाले हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब और इस सवाल का जवाब मिल रहा है उस व्यक्ति के प्रेजेंस से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अजीत पवार के बगल में बैठे हुए थे, प्रफुल्ल पटेल। यह अजीब विडंबना है, समझ में नहीं आ रहा होगा शरद पवार को कि कहां यह गलती हो गई, क्योंकि शरद पवार ने तो अपनी बेटी सुप्रिया सुले और प्रफुल्ल पटेल को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया था। अभी वर्किंग प्रेसिडेंट इन दोनों को ही बनाया गया था। एक प्रेसिडेंट बेटी जो पिता के साथ है और दूसरा वो भतीजे के साथ चला गया, वो बागी बन गया। तो कहने का मतलब यह है कि प्लान पूरी तरीके से तैयार है। जैसे विस्फोट आज मुंबई में हुआ, कल दिल्ली में होगा। मतलब एनसीपी के जो कई सारे सांसद वो पार्टी तोड़ के ओरिजिनल एनसीपी अजीत पवार के साथ खड़े हो जाएंगे। संख्या बताई जा रही है विधायकों की 42 से 43। मतलब पार्टी उसी राह पे चली गई जिस राह पे उद्धव ठाकरे की शिवसेना थी।
नौ लोग जो बड़े बड़े लोग हैं, अजीत पवार, छगन भुजबल, धनंजय मुंडे, दिलीप वालसे पाटिल, अनिल पाटिल, संजय बाबूराव वनसोड, संजय बाबूराव बनसोड, हसन मुशरिफ, धर्मराव बाबा, भागवतराव आत्राम, अदिति तटकरे, ये बड़े बड़े नाम हैं। और उन्होंने बताया कि सारा सिस्टम हमने बना के रखा है। दलितों को भी जगह मिली है, ओबीसी को भी जगह मिली है, महिलाओं को भी जगह मिली है और अल्पसंख्यक को भी जगह दी गई है। मतलब ये प्लान कोई बगावती नजर नहीं आ रहा, ये एक वेल थॉट आउट प्लान है। और शरद पवार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर के कह दिया कि ये प्लान महाराष्ट्र में नहीं बना, ये प्लान दिल्ली में बना है। प्रधानमंत्री मोदी का आशीर्वाद है अजीत पवार के ऊपर और इसलिए ये सारी चीजें हुई है और तमाम विपक्ष छाती पीट रहा है। ममता बनर्जी परेशान है, भाई पार्टी टूटी शरद पवार की, आप वहां परेशान नजर आ रहे हो। वो कह रहे थे ये डेमोक्रेसी है, किस तरह की डेमोक्रेसी चला रहे हैं, पार्टी तोड़ रहे हैं। भाई पार्टी तोड़ कोई नहीं रहा, अगर कोई टूटने को तैयार है, कोई अपनी गलती से खुद के लिए गड्ढे वो खोद रहा है, उसमें स्लिप होकर गिर जाए तो इसमें कब्रिस्तान में बैठे स्टाफ की क्या गलती है? आप अपनी गलतियों की वजह से आपकी पार्टी टूटती है और आप सारा ठीकरा जो है वो भारतीय जनता पार्टी के ऊपर ठोक देते हो। भाई किसने कहा था सुप्रिया सुले को कार्यकारी अध्यक्ष बनवा दे? जिस वक्त अजीत पवार रूट के वेन्यू से वो चल पड़े थे, मीडिया से बातचीत उन्होंने नहीं की थी, नहीं कहा था कि इस डिसीजन के साथ हम हैं, शरद पवार जो फैसला लेंगे वो सही है, इन्हें तो वैसा बयान भी नहीं दिया। तो उसी दिन ये तय हो गया था कि बवाल मचने वाला है। तो ये परिवारवादी पार्टियां, ममता बनर्जी को परेशानी क्या है कि कहीं उनके साथ भी ना ऐसे खेला हो जाए कि जब वो अपनी पार्टी का कमान वो अभिषेक बनर्जी को दे तो कोई इस तरह से फिर बवाल वहां ना मचे। कहीं डर लग रहा होगा तेजस्वी यादव को कि कहीं वैसा कोई खड़ा उनकी पार्टी में ना हो जाए कि पार्टी के ऊपर ही बुलडोजर चल जाए। तो ये दिक्कत तमाम पारिवारिक पार्टियों के लिए है और इसलिए तमाम पारिवारिक पार्टियां कूद पड़ी हैं आकर के समर्थन में शरद पवार जी आपके साथ बहुत बुरा हुआ। दिक्कत क्या है? राजनीति का खेल बदल रहा है।
ये 1970s में पैदा हुए हिंदुस्तान के लीडर जो जेपी के साथ मिलके, जो एंटी कांग्रेसिज्म के साथ मिलके खड़े हुए और भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन करते करते खुद अति भ्रष्ट बन गए, जिन्होंने राजनीति को लूट का एक तरीका, एक मशीन समझ लिया, उन लोगों के लिए परेशानी का सबब है। महाराष्ट्र की राजनीति में जो बदलाव आए हैं उसका इंपैक्ट नेशनल पॉलिटिक्स में बहुत जल्द देखने को मिलेगा। अभी दो दिन पहले शरद पवार जारी कर रहे थे यह फरमान कि विपक्षी एकता की जो अगली मीटिंग वो बेंगलोर में होगी, मैं कन्वेनर बनूंगा। अब किस मुंह से वहां पे जाएंगे, किस मुंह से वो कहेंगे कि भाई मैं राजनीति का बहुत माहिर खिलाड़ी हूं? लोग देखेंगे तो हंसेंगे कि जो शख्स अपनी कुनबे को, अपनी पार्टी को ही संभाल नहीं सकता, वो देश को किस राह पे लेके जाएगा, वो गठबंधन को लीड कैसे कर सकता है। तो ये सारी दिक्कतें और ये सारी चीजें आगे आने वाले दिनों में होने वाली है। लेकिन एक बात जो समझ में आ रही है, अजित पवार ने एक वाक्य में सारी कहानी बता दी जब उन्होंने कहा कि 2024 में मोदी को हटाया नहीं जा सकता है, और यह बात किसी और ने नहीं बल्कि खुद शरद पवार ने यह स्वीकार किया कि मोदी को हराना नामुमकिन है। तो कई सारी मीटिंग्स हुई, कई बातचीत हुई। ये प्रफुल्ल पटेल, अजीत पवार ये शुरू से कह रहे कि राजनीति के क्षेत्र में हम सदा के लिए स्ट्रगल नहीं कर सकते। जनता अगर प्रधानमंत्री मोदी के साथ खड़ी है तो आप जनता के खिलाफ खड़े होकर के राजनीति में सरवाइव नहीं कर सकते। ये सिंपल पॉलिटिकल रीजनिंग है और इसलिए पार्टी टूट गई। वो वहम जो कुछ लोगों ने पाल रखा था कि शरद पवार हिंदुस्तान की राजनीति के चाणक्य हैं, आज चाणक्य साहब के घर में ही आग लग गई, कुनबा टूट गया, पार्टी बिखर गई और साख इनकी मिट्टी में मिल गई। ये और उद्धव ठाकरे बड़े मौज से समंदर किनारे क्या खोया क्या पाया के ऊपर डिस्कशन कर सकते हैं। हिंदुस्तान की राजनीति और खास करके महाराष्ट्र की राजनीति उन चीजों से काफी आगे निकल गई है जिसको लेकर उद्धव ठाकरे हो, कांग्रेस पार्टी हो या शरद पवार राजनीति करते आए हैं। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।